जय हिंद। देखिए, NATO को समझते हैं। NATO को समझने के साथ साथ आपको NATO, SEATO, CENTO, NATO plus समझना पड़ेगा, तब समझ में आएगा कि ये NATO वाले मिलकर यूक्रेन लड़ाई को क्यों नहीं चाहते कि खत्म हो। और रसिया को सबसे बड़ा लॉस लॉस जो हुआ है, वो फिनलैंड को NATO में शामिल होने से हुआ है। तो देखिए, NATO एक नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन है, ये एक सैनिक संगठन है, इसको फ्रेंच भाषा में उल्टा बोलते हैं, ओटान कहते हैं। तो जब भी कभी NATO देखिएगा तो ओटान आएगा। तो इसका पूरा हिस्ट्री देखते हैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले से। देखिए, जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, war second second world war उन्नीस से 1945 के बीच में, तो इस दौरान पूरी यूरोप की अर्थव्यवस्था तबाह हो गई थी। यूरोप लगभग एकदम भुखमरी के कगार पे चला गया था, तो यूरोप तहस नहस हो गया था। इसी बीच जर्मनी जो था, अब लगभग जर्मनी की हार तय थी, क्योंकि जर्मनी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में बहुत कूद रहा था, लेकिन जर्मनी की हार लगभग लगभग तय समझ रही थी। और जर्म जर्म ये जो हिटलर है, हिटलर के मरने के चार महीना पहले ही फरवरी 1945 में ये डिसाइड हो गया कि अब जर्मनी हार जाएगा। तो जर्मनी पर किसका अधिकार होगा, इसकी बैठक हो रही थी यूक्रेन के शहर याल्टा में। यही यूक्रेन जहां मार हो रहा है, इस का इतिहास है मार धार से भरा हुआ है। तो यहाँ याल्टा में लड़ाई चल बैठक हुई। इसमें देखिए विंस्टन चर्चिल, रूजवेल्ट और स्टालिन आए थे लोग। रूस Winston Churchill Britain, Roosevelt America से, स्टालिन जो आए थे रसिया से। तय ये हुआ कि जर्मनी जैसे हारेगा, जर्मनी जैसे ही हारेगा, जर्मनी के टुकड़े कर दिए जाएंगे। एक हिस्सा जर्मनी का ले जाएगा रसिया, एक हिस्सा ले जाएगा फ्रांस, एक हिस्सा ले जाएगा ब्रिटेन और एक हिस्सा ले जाएगा अमेरिका। यानी देखिए जर्मनी के चार टुकड़े कर दिए जाएंगे। ये अंग्रेजों का इतिहास है, जहां भी गए हैं वहां टुकड़ा टुकड़ा करके गए हैं। हम लोग को देखिए, अमरी इंडिया को बांग्लादेश, म्यांमार, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान धज्जी उड़ा के चल गया सब। तो ये याल्टा पैक्ट में हो गया। इसके चार महीने बाद फाइनली हिटलर हार गया और जर्मनी के जैसे हुआ टुकड़े वैसे तोड़ दिए गए जर्मनी को। इसी में इस याल्टा समिट में यह भी बात कही गई थी कि रसिया जो था उसका कहना था कि जापान जब हारेगा तो मेरी कुछ जमीनें जापान के पास है। तो याल्टा समझौता में कहा गया ठीक है कि जो जापान का क्यूराइल द्वीप है, जापान जो है रसिया को हरा दिया था 1904 में, 1904 1905 की लड़ाई में ना जापान जो है रसिया को हरा दिया था। तो ये क्यूराइल द्वीप न, न हुआ क्या कि रसिया जब फॉल्ट सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया, जापान पे परमाणु बम गिरा दिया गया, तो कहा डिसाइड किया गया कि यहां पर यह क्यूराइल द्वीप रसिया ले लेगा, तो रसिया ले लिया। रसिया से याल्टा समझौता में कहा गया था कि आप इस साइड में यूरोप में कम्युनिस्ट कंट्रीज, कम्युनिस्ट को बढ़ावा नहीं देंगे। कम्युनिस्ट एक ऐसा शासन प्रणाली है जिसमें चुनाव नहीं होता है, बल्कि पार्टी डिसाइड कर देती है, जैसे चाइना में चुनाव नहीं होता है। तो ये बड़ा उटपटांग व्यवस्था है, यूरोप वाले इसमें एडजस्ट नहीं हो पाते हैं। तो उनका कहना था कि रसिया इस साइड में कम्युनिस्ट को बढ़ावा नहीं देगा, तो रसिया कहा हम इस साइड में कम्युनिस्ट को बढ़ावा नहीं देंगे, इधर से ले लिया।
क्यूराइल द्वीप। आज भी जापान और रसिया के बीच में क्यूराइल द्वीप को लेकर विवाद है। लेकिन धीरे धीरे रसिया इस साइड में कम्युनिस्ट को बढ़ाना चालू कर दिया, कम्युनिस्ट देशों को बढ़ावा देना चालू कर दिया। इसका संदेह हो गया उस समय के तत्कालीन जो प्रधान अमेरिका के राष्ट्रपति थे 1945 में यहाँ पे ट्रूमैन। ट्रूमैन को आभास हो गया कि इस साइड में ठीक है रसिया उधर चला गया, रसिया भी कम्युनिस्ट है, या आपका चाइना भी है, उत्तरी कोरिया भी तानाशाह है, कम्युनिस्ट के बराबर ही होते हैं। तो उन्होंने देखा कि रसिया को इस साइड में रोकना बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन रसिया अपना एग्रेशन करते ही जा रहा था। इसी बीच में उन फरवरी 1948 फरवरी 1948 में रसिया जो था उस समय सोवियत संघ था, तो रसिया के साथ था एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, ये पूरे के पूरे रसिया का ही पार्ट था। सोवियत संघ उस समय Union of Soviet Socialist Republic USSR नाम था रसिया का, तो ये सब उसी के साथ थे। हंग ये आपका बेलारूस, यूक्रेन, मोल्डोवा, ये भी रसिया के साथ ही थे, उसका पार्ट था। ये काकेसस देश, जॉर्जिया, आर्मेनिया, अजरबैजान रसिया के साथ था। ये सेंट्रल एशिया के Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, ये सब रसिया के साथ थे। तो आप देखिए उस समय रसिया का क्या इतना बड़ा एरिया होता था, ये पूरा का पूरा रसिया था। इसके बावजूद रसिया ने यहाँ पर उस समय के जो चेकोस्लोवाकिया देश है, फरवरी 1948 में चेकोस्लोवाकिया पर अचानक सेना भेज के तख्ता पलट करा दिया और यहाँ के लोकतंत्र के सरकार को उखाड़ फेंका और यहाँ पर अपनी अपनी पिट्ठू सरकार, जैसे इसी के हिसाब से चलने वाली सरकार, कम्युनिस्ट सरकार को यहाँ बैठा दिया। आज चेकोस्लोवाकिया दो भाग में टूट चुका है, चेक गणराज्य और यहाँ पे स्लोवाकिया। उस समय इसने कब्जा किया। अब यूरोप वालों को डर हो गया कि भैया यहाँ तक तो खुद का खुद रशिया है, अब ये इसके भी आगे बढ़ेगा तो हम लोग कहाँ जाएँगे। और उसके अलावे जर्मनी का एक हिस्सा तो रसिया याल्टा समझौते के तहत ही ले चुका था। अब इसके बाद अमेरिका वालों का नींद खुला कि भैया इनको कैसे रोका जाए। तो रसिया क्या था कि अन्य सरकारों को भी लालच देता था कि तुम भी कब्जा कर लो, तुम भी कब्जा कर लो, लोकतंत्र की सरकार को उखाड़ फेंको। इसी बीच अमेरिका को खबर लगी कि रसिया का अगला टारगेट है तुर्की, तुर्की पे कैसे भी कम्युनिस्ट सरकार को लगाना। तो ट्रूमैन जो वहां के राष्ट्रपति थे उन्हें मार्शल प्लान लगाया। देखिए मार्शल लॉ अलग है, मार्शल प्लान अलग है। इन्होंने मार्शल प्लान लाया अप्रैल 1948 में। इसके तहत जो जो देशों पे रसिया अपना प्रभाव जमा रहा है कि तुम लोकतंत्र छोड़ के कम्युनिस्ट आ जाओ, वहां पर ये लोग क्या करते थे, मार्शल प्लान के तहत पैसे देते थे ताकि वो रसिया के फेवर में ना जाए। तो तुर्की और साइप्रस को कैसे भी ये पैसे उसे दे के अपने फेवर में लाए, वरना टर्की भी हो चुका था कम्युनिस्ट देश। रसिया यूरोप की ओर बढ़ते जा रहा था। रीजन क्या है, रसिया का एक क्षेत्रफल खुद का रसिया इतना बड़ा था, इसके अलावे रसिया के साथ सेंट्रल एशिया यूएसएसआर का हिस्सा था, काकेसस यूएसएसआर का हिस्सा था, ये बाल्टिक देश यूएसएसआर के हिस्सा थे सब, ये उस समय बेलारूस, यूक्रेन, ये सब उस समय रूस का ही पार्ट हुआ करता था, इतना बड़ा। इसके अलावे अब रसिया एंट्री करना चालू किया। तब इन्होंने क्या किया, चार अप्रैल उन्नीस को NATO सेना का गठन किया। जिस समय गठन हुआ उस समय 12 देश थे, वर्तमान में इसमें 31 देश हो चुके हैं। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन इस संगठन के टोटल 14 अनुच्छेद हैं, 14 आर्टिकल हैं। 14 आर्टिकल में कहा गया है कि इसके देश कैसे कैसे काम करेंगे। इसका पांचवा आर्टिकल सबसे खतरनाक है कि इन वर्तमान में जो 31 देश हैं, अगर इस 31 देश में कोई बाहरी देश 31 आपस में मार करे तो कोई दिक्कत नहीं है, ये किसी को मारे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर कोई दूसरा देश इनके ऊपर हमला करेगा तो ये इकतीसों मिल के मारेंगे उसको। ये इसका कानून है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था कि रसिया को इस साइड में यूरोप की ओर से चढ़ने से बचाया जाए, वरना ये धीरे धीरे रसिया इधर आ गया था। तो अब आपको तो समझ में आ रहा होगा ना कि NATO का निर्माण ही हुआ था रसिया के एग्रेशन को रोका जाए, वरना रसिया बहुत तेजी से एक्सपेंड कर रहा था और हर जगह कम्युनिस्ट फैलाते जा रहा था। तो NATO का गठन उन्नीस सौ उनचास में हो गया, ये एक सैन्य संगठन था। अब रसिया को चारों ओर से रोकना था, तो रसिया को सेंट्रल एशिया से रोकने के लिए, ईस्ट एशिया से रोकने के लिए सीटो बनाया गया, South East Asian Treaty Organisation SEATO उन्नीस सौ चौवन में बनाया गया। इसको हथियार सेटो में मुख्य रूप से किसे शामिल किया गया, तो थाईलैंड को और इधर से फिलीपीन को, और नीचे में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, ताकि इधर से ये लोग अमेरिका के फेवर में रहे। और इन्हें हथियार कौन दे रहा था, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस। इधर से ये लोग सपोर्टिव हथियार दे रहे थे कि इधर से चाइना, कोरिया, ये सबको बिजी रखा जाए ताकि रसिया इस साइड में बिजी रहे, और इधर से NATO डायरेक्ट रसिया को इंगेज कर रहा था। अब इन लोगों को लगा कि हम दो ओर से रसिया चाइना को घेरते जा रहे हैं, इधर से इधर से घेर रहा है NATO, इधर से सेटो, NATO सेटो ना, ये हो गया सेटो साउथ ईस्ट, ये हो गया सेटो और ये हो गया NATO. अब रसिया को थोड़ा अनबैलेंस लगने लगा कि सोच रहा दोनों खोपड़िया नोच देगा सब, तब अमेरिका शांत बैठने वाला तो है नहीं, इसने इसी बीच में ला दिया एक ठो सेटो, सेंट्रल सीईटी से सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, अगले साल 1955 में सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इस ऑर्गेनाइजेशन को भी हथियार दे रहा था इधर से ब्रिटेन। इसमें कौन कौन से, इसमें थे तुर्की, इराक, ईरान और पाकिस्तान। सोचिए ये सेंट्रल थे सब ये, तो ये हो गया सेटो। अब ये रसिया पे दबाव बनाते थे सब, यहाँ पे रसिया को आगे बढ़ने से रोकते थे सब सेटो। और इधर से कौन चढ़ता था, CENTO, इधर से सेटो, और ये हो गया CENTO, ये सेटो और ये CENTO, और इधर से NATO. चारों ओर से रसिया को घेर लिया सब, NATO, CENTO, सेटो, चारों ओर से रसिया को घेर लिया सब। रसिया को लगा कि भैया हम तो पिसा जाएंगे, अब भारत को कहे तो भारत किधर जाए भैया, अब भारत हो गया फेरा में पड़ गया, क्योंकि रसिया को इधर से तो घेर लिया hai NATO, और यहां से घेर लिया है सेटो, CENTO, और ये हो गया SEATO, South East Asian Treaty Organisation. अब रसिया के लिए कंफर्टेबल में हो गया दिक्कत, रसिया ढूंढने लगा अपना कोई पार्टनर। इस बीच जो भी रसिया के फेवर में जाता था, अमेरिका उसके आंगा लगाता था। अब इस कंडीशन में इंडिया कंफ्यूज हो गया, इंडिया किधर से जाए? क्योंकि अगर NATO ज्वाइन करता है इंडिया तो रसिया नाराज़, CENTO में भी रसिया नाराज़, SEATO में भी रसिया नाराज़। और रसिया हमारा बहुत ज़रूरी मित्र है वहाँ पे, क्योंकि पास में है यहाँ पे। रसिया कभी भी हम लोग के विकट परिस्थिति में रसिया ही काम आएगा यहाँ पे। तो हम लोगों ने क्या किया, उस समय जवाहरलाल नेहरू जो थे, बड़ी समझदारी का काम किए 1961 में। इन्होंने कहा कि अमेरिका के फेवर वाली दुनिया को कहा जाता था पहली दुनिया। और रूस के फेवर वाले को कहा जाता था दूसरी दुनिया। तो जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि अब हम लोग ना ना अमेरिका के फेवर में है, ना रशिया के फेवर में, हम लोग तीसरी दुनिया के हैं। तो इसे तीसरी दुनिया या दक्षिणी दुनिया कहा जाता था। हालाँकि इसका ऑफिशियल नाम था non aligning movement non aligning movement shortcut में नैम गुट निरपेक्ष, हम किसी भी गुट में नहीं रहेंगे। इसमें गुट निरपेक्ष में चार पाँच लोग का नाम बहुत महत्वपूर्ण है इसमें। एक इंडोनेशिया का अहमद सुकर्णो थे भारत से जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के कर्नल नासिर और युगोस्लाविया से जो थे मार्शल टीटो थे। ये लोगों का बहुत महत्वपूर्ण योगदान था कि हम किसी भी गुट में नहीं रहेंगे और ये ज़रूरी भी था गुट में न रहना। रीजन क्या है? गुट में से बहुत लॉस हुआ था। CENTO में ईरान था अमेरिका के साथ, CENTO में इराक था अमेरिका के साथ। देखिए, वही अमेरिका ने इराक को उड़ा दिया, तबाह कर दिया। वही अमेरिका ने ईरान के पीछे पड़ा हुआ है, जबकि एक समय था CENTO की गठन अमेरिका ही नहीं किया था, इन लोगों को अपने साथ मिलकर कि रशिया को बर्बाद करना है यहाँ पे। इसलिए बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल रिलेशन के मामले में हम लोग अमेरिका और वेस्टर्न देशों पे भरोसा नहीं कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये चारों ओर से रशिया की घेराबंदी चल रही थी। अब रसिया ऐसा तो नहीं है कि चुपचाप बैठा रहेगा। अगर आप रसिया को इधर से NATO से घेरोगे, CENTO से, SEATO से, चारों ओर से घेरोगे, रसिया भी तो कुछ ना कुछ करेगा। तो रसिया जो था, देखिए रसिया अलग है, सो, सोवियत संघ अलग है। तो ये हो गया रसिया, ये वाला एरिया तो कंप्लीट हो गया रसिया, ये पूरा का पूरा रसिया का हो गया। रसिया उस समय रसिया ना हो कि यूएसएसआर था, USSR, Union of Soviet Socialist Republic Association. तो यूएसएसआर के साथ ऑलरेडी उसी का था आपका बाल्टिक देश, Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, ये उसी का था, जॉर्जिया, आर्मेनिया, अजरबैजान उसी का था, और सेंट्रल एशिया भी इसी का था। तो ये सब का सब हिस्सा जो था यूएसएसआर का हिस्सा था। इसके बावजूद रसिया नहीं रुका। इतना यूएसएसआर होने के बावजूद ये हो गया रसिया, इसमें इसको जोड़ दीजिए तो यूएसएसआर। अभी रसिया क्या सोचा आगे बढ़ने के लिए, इसने क्या लाया वार्सो पैक्ट। जिस तरह से अमेरिका NATO ला रहा था, NATO को काउंटर करने के लिए रसिया वार्सो पैक्ट लाया था। वार्सो पैक्ट 1955 में आया था। इस वार्सो पैक्ट के तहत रसिया अपने कम्युनिस्ट विचारधारा के देशों के साथ मिलकर एक संगठन बना रहा था, सैनिक संगठन। इस वार्सो पैक्ट में बहुत सारे देश थे, पोलैंड था, चेकोस्लोवाकिया था, हंगरी था, रोमानिया, बुल्गारिया, अल्बानिया, ये सब देश मिलके बनाते थे आपका ये वार्सो पैक्ट। अब आप जरा देखिए रसिया का डोमिनेंस कहाँ तक है। ओरिजिनली रसिया ये रहा आपका, ये तो ओरिजिनल रसिया हो गया, ये पूरा का पूरा ओरिजिनल रसिया। अब रसिया के साथ ये ब्लू वाला एम्पायर को आप जोड़ देते हैं तो ये हो जाता है यूएसएसआर, और उसमें ये आगे वाला हिस्सा देख लेते हैं तो वार्सो पैक्ट। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि NATO कितनी ज़रूरी हो गई थी इन वेस्टर्न कल्चर के लिए, वरना ये वेस्टर्न को तो खा जाता ये पूरा का पूरा रसिया। तो इतना एग्रेसिवली ये रसिया आगे बढ़ रहा था, इतना बड़ा इसका क्षेत्रफल था रसिया, सोवियत, यूएसएसआर और ये वार्सो पैक्ट। लेकिन धीरे धीरे रसिया जो था वो सोवियत संघ के देशों को संभाल नहीं पाया। रसिया ज़्यादा ध्यान दे दिया रूस पे, उससे कम ध्यान दिया उसने इस सोवियत संघ पे, उससे भी कम ध्यान दिया वार्सो पैक्ट पे। तो वार्सो पैक्ट के लोगों को लगा कि हम रशियन भाषा नहीं सीख पा रहे हैं, ज़्यादा विकास रसिया का, और हम क्यों नहीं वार्सो पैक्ट से अलग हो जाए। इसमें अमेरिका ने भी साथ दिया कि भाई हमारे साथ आओगे, नई टेक्नोलॉजी आएगी, भाषा सीखने में ईजी है, कल्चर सीखने में ईजी है, लोकतंत्र के देश हैं, खुल के विरोध कर सकते हो, इसमें विरोध करोगे तो मराइए जाओगे, विरोध नहीं कर सकते, वोट नहीं डाल सकते हो, सरकार नहीं चेंज कर सकते। तो वार्सो पैक्ट के लोगों को भी लगा कि भैया अब वार्सो पैक्ट में फ़ायदा नहीं है, और यूएसएसआर को भी लग रहा था। तो इसका मतलब रसिया के दो जो फ्रंट लाइन थे ये हटने वाले थे यहाँ से, और इसमें अमेरिका कामयाब हो गया यहाँ से। इधर से NATO इस पे प्रेशर लगा रहा था कि भैया तुम लोग वार्सो पैक्ट छोड़ो, इधर से CENTO इस पे प्रेशर लगा रहा था कि तुम लोग इसको छोड़ो, और इधर रसिया का दिमाग उलझा के SEATO लगाया हुआ था, SEATO. इससे रसिया चारों ओर से उलझ गया और उसकी इकोनॉमी चौपट होने लगी। और गोर्बाचोव वहां के जो राष्ट्रपति आए उसने पूरे रसिया को ही डुबा दिया। धीरे धीरे रसिया कमज़ोर होते गया। रसिया कमज़ोर हुआ तो सोवियत संघ कमज़ोर हुआ और वार्सो पैक्ट के ये जो देश थे ये भी कमज़ोर होते गए। उधर NATO दिन प्रतिदिन शक्तिशाली होते जा रहा था। 1989 का जो दशक आया 1989, यह बहुत खतरनाक था रसिया के लिए। इस दौरान रसिया के प्रभाव से यह वार्सो पैक्ट खत्म हो गया। रसिया के प्रभाव से यह वार्सो पैक्ट खत्म हो गया। तो 1989 में खत्म हो गया वार्सो पैक्ट, ये वार्सो पैक्ट कमज़ोर हो गया। अब आप देखिए रसिया इधर से कमज़ोर हुआ और बर्लिन की दीवार तोड़ दी गई 1989 में। 1989 में बर्लिन की दीवार तोड़ दी गई। अब धीरे धीरे यूएसएसआर समटते समेटते गया। दूसरा झटका क्या लगा यहाँ पर, ये वार्सो पैक्ट टूट गया, सारे देश कम्युनिस्ट छोड़ के धीरे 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 वहाँ पर लोकतंत्र आने लगा, क्योंकि लोकतंत्र में सबको अच्छा लगता है। उसके बाद रसिया के लिए खतरनाक दिन आता है 1991, उन्नीस सौ इक्यानवे। फाइनली रसिया के साथ जितने सोवियत संघ के देश थे वो टूटने लगे, सब इधर से टूटे सब, लातविया, इस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, ये तीनों देश के लोग हाथ पकड़ के एक साथ खड़े हो गए थे, गाना गाते थे लोग, तीन देश तक लाइन लगाया था सब, सिंगिंग रिवोल्यूशन कहा जाता है, एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया। ये कहे सब कि हम लोकतंत्र में, हम लोकतंत्र चाहते हैं, रूस के दबाव में नहीं रहेंगे, रूस से अलग होते हैं, हम अपना स्वतंत्र देश बनाते हैं। Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, ये सब के सब टूट गए सब।
और हो गया, बच गया उन्नीस सौ इक्यानवे में इतना छोटा सा रसिया। तो रसिया के साथ इतना कांड हो गया, यहाँ से हाथ से गया इसका वार्सो पैक्ट और ये वाला पूरा एरिया गया सोवियत संघ का, बच गया उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद ये रसिया। जैसे सोवियत संघ का विघटन हुआ, ये भी नहीं चल सका CENTO, क्योंकि CENTO की ज़रूरत ही खत्म हो गई। अब ये लोग अमेरिका से मांगते थे मदद, अमेरिका देता ही नहीं था। बाद में इराक अमेरिका का दुश्मन बन गया, ईरान अमेरिका का दुश्मन बन गया। एक वक्त था अमेरिका ने इन लोग को हथियार दिया था, पैसे दिया था कि लड़ो, रसिया से बाहर कर दिया। यहाँ पे भी चाइना का प्रभाव आ गया, CENTO सेना यहाँ से भी खत्म हो गई यहाँ पे, तो CENTO भी खत्म, SEATO भी खत्म हो गई, CENTO भी खत्म हो गई। अब बच गया केवल इधर से तो NATO बच गया। और NATO अब तेज़ी से एक्सपेंड करने लगा। रीजन क्या था एक्सपेंड करने का? देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सोवियत संघ टूट चुका था, रसिया वार्सो पैक्ट से भी पीछे हट चुका था और सोवियत संघ भी बिखर चुका था, तो रसिया यहाँ तक आ गया था। फिर भी NATO की ज़रूरत क्यों लगती है? इसलिए इस जब 2002 के बाद पुतिन सत्ता में आए तो पुतिन ने वापस उस ग्रेट रसिया की कल्पना किया और उन्होंने कहा कि यह बिखराव एक बहुत बड़ा ब्लंडर था। तो यूरोपीय देशों को लगा कि ऐसा ना हो कि ये फिर से आगे बढ़ना चालू करें यहाँ पर, इसलिए दोबारा NATO का एक्सपेंशन करना ज़रूरी था और NATO का प्रसार किया जाने लगा। तो अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि भले NATO एक्सपेंड कर रहा है, लेकिन NATO की मजबूरी है। रसिया इतना एग्रेसिवली बढ़ रहा था कि यूरोप को तो कचल देता वो। इसी बीच उन 2014 में एक घटना होती है, यही यूक्रेन, इस ससुरा बहुत खचरई कर रहा था। तो यूक्रेन जो था वो कह रहा था कि हम रसिया के प्रभाव से मुक्त होना चाहते हैं और यूरोपीय यूनियन का सदस्य बनना चाहते हैं, ताकि वो इस पूरे देशों में अपना सामान बेच सके, यहाँ से ज़्यादा कनेक्टिविटी हो सके। उस समय पुतिन का कहना था कि रूस के प्रभाव से तुम जा रहे हो यूरोपीय यूनियन में, लेकिन बाद में तुम NATO में चले जाओगे। और NATO में जाने का एक लॉस ये है कि NATO के इकतीसों देश एक दूसरे के सैन्य ठिकानों का यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए, NATO में जो है इकतीस देश है, उसमें अमेरिका भी है। अगर यूक्रेन NATO में चला जाता है तो NATO सेना के संविधान के अनुच्छेद पांच के तहत कोई भी देश एक दूसरे के सैन्य संगठनों का यूज़ कर सकता है। तो यूक्रेन की सीमा तक अमेरिका की फौज आ जाएगी। अब बताइए, रूस क्यों ना चिंतित हो कि यूक्रेन अगर चला गया NATO में तो NATO की सेना कहाँ तक आ जाएगी? रूस की सरहद तक आ जाएगी। तो अमेरि उस समय 2014 में पुतिन ने काफ़ी समझाया था, लेकिन यूक्रेन कहा कि ना, हम जइबे करेंगे यूरोपीय यूनियन में। तो यूक्रेन का एक निचला भाग जिसका नाम क्रीमिया था, 2014 में रसिया ने क्रीमिया पे अधिकार कर लिया और कहा कि यह क्रीमिया रसिया का हो गया। तो ये तो यूरोपीय यूनियन में चले गए और यह साबित सही हुआ। पुतिन ने कहा था कि शुरुआत में ये जा रहे हैं यूरोपीय यूनियन में, बाद में चले जाएगा ये NATO में, और वही हुआ। जैसे आए 2020 से ही जेलेंस्की, अब इन लोग को लगने लगा कि भैया हम, हमारा देश है, क्रीमिया तुमने कैसे ले लिया? क्रीमिया कैसे ले लिया? हमारा देश है, हम चाहें अपने देश को NATO में ले जाएँ या कहीं ले जाएँ, हम यूरोपीय यूनियन में आ चुके हैं, अब हमको NATO का भी सदस्य बनाया जाए। अभी ससुरा सोचिए रहा था कि बनाया जाए कि नहीं बनाया जाए, तब तोड़ मार दिया पुतिन हमला करके यूरोपियन। आप ससुरा तो नहीं, तुम जब सदस्य बनेगा तब ना आर्टिकल पंद्रह पांच लगेगा और बाकी तुमको बचाने आएंगे। अभी कोई इसको बचाने नहीं आ रहा। और यूक्रेन को केवल ऐसे ही हथियार प्रोवाइड कराए जा रहे हैं जिससे यूक्रेन केवल अपनी सुरक्षा कर सके, क्योंकि NATO और पश्चिमी देश भी यही चाहते हैं कि रूस इसी में उलझा रहे और बाकी ये लोग विकास का काम करते रहें। देखिए, एक साल से लड़ाई हो रही है, हमारा देश भी बहुत तरक्की कर रहा है। मोदी जी कभी ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं, जापान जा रहे हैं, अमेरिका जा रहे हैं, मिस्र जा रहे हैं, लेकिन जरा रूस को देखिए, एक साल से उलझा हुआ है। अगर उसको दस साल ये लोग उलझा देंगे तो रूस बहुत पीछे चला जाएगा। तो ये NATO वाले भी नहीं चाहते हैं कि यूक्रेन का युद्ध बहुत जल्दी खत्म हो। रूस के लिए सबसे बड़ा सरदर्द क्या हो गया कि वो सोच रहा था कि यूक्रेन NATO में न जाए, लेकिन यूक्रेन में तो उलझ गया। इसी बीच जैसे रूस ने यूक्रेन पर हमला किया, बाकी के देश डर गए सब। अब फिनलैंड को लगा कि ससुरा कहीं हमको भी रूस मत मार दे, हमको भी रूस मत मार दे। तो फिनलैंड ने कहा कि भैया हमको NATO ज्वाइन कर लो, क्योंकि अगर हमको रसिया मारेगा तो NATO का आर्टिकल पंद्रह के तहत बाकी के सारे देश मिलके मारेंगे। फिनलैंड कहा कि हमको भी शामिल करो भैया, यूक्रेन के बाद हमारा नंबर है यहां पर। अब NATO का नियम यह कहता है कि NATO में अगर कोई नया सदस्य आना चाहता है तो उसमें पहले जितने सदस्य हैं वो सब के सब लिखित देंगे कि हाँ हमें कोई विरोध नहीं है। यदि पहले से शामिल कोई भी सदस्य ये कह देता है कि हम इसका विरोध करते हैं तो फिर उसके बाद उसमें NATO में उसे शामिल नहीं किया जाएगा। अब फिनलैंड चिल्लाने लगा कि हमको शामिल करो, हमको शामिल करो। NATO वाला कहा हाँ हाँ आ जाओ आ जाओ, और अच्छा है और अच्छा है, आज नहीं तो कल यूक्रेन शामिल करबे करेंगे, हमारी सेना रूस के सीधाने पहुंच गई इधर से और खोपड़ी पे पहुंच जाएगी इधर से, टेंशन क्या है। या एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया में हम लोग पहले से बैठे हुए हैं, ले और यहाँ तुर्की में पहले से हैं। तुर्की अड़ंगा लगा दिया, कहा ना आई तो भाग यहां से फिनलैंड। अब फिनलैंड कहा कि रे तुर्की तुमको क्या हुआ रे, तुम क्यों विरोध कर रहा है मेरा? देखिए तुर्की ब्लैकमेल कर दिया NATO को। तुर्की ने क्या कर दिया, NATO को ब्लैकमेल कर दिया, क्योंकि तुर्की के पास पावर था कि जब तक तुर्की लिखित नहीं देगा, यानी सारे देश रेडी नहीं होंगे, तब तक कोई NATO में नहीं आएगा, और तुर्की पहले से उसका सदस्य था। तो ये क्या किया, कहा कि देखो तुर्की ने रसिया से एस फोर हंड्रेड मिसाइल खरीदा था, तो इसके खरीदने के वजह से अमेरिका ने इस पे काटसा एक्ट के तहत प्रतिबंध लगा दिया, जिस वजह से इसकी पूरी इकोनॉमी तबाह हो गई यहां पर। साथ ही तुर्की जो है अमेरिका के एफ थर्टी फाइव जहाज में मतलब अपने ज्वाइंट वेंचर बनाने के लिए 1.4 बिलियन पैसा खर्चा किया था। जैसे एस फोर हंड्रेड इसने मिसाइल खरीदा रसिया से, टर्की ने रसिया से मिसाइल खरीदा, अमेरिका ने इस पे काटसा सैंक्शन लगा दिया और इसका कह दिया कि तुम्हारा 1.4 मिलियन भाड़ में गया। अब ये तैयबुल अर्दोगान क्या कहता है कि हमरा वो पैसा वापस करो, हमसे ही काटसा एक्ट को हटाओ और सब हटाओगे तब हम फिनलैंड को शामिल करने देंगे, नहीं तो हम फिनलैंड को शामिल नहीं करने देंगे। अब अमेरिका माथा पीट रहा है, NATO माथा पीट रहे करे अरे भैया एकरा से काटसा हटा दे, और इसका जो पैसवा जो लूटे हैं लोग 1.4 बिलियन दे दे, नहीं तो ये फिनलैंड को आने नहीं देगा। अब फिनलैंड को नहीं आने देगा, रसिया कचर देगा फिनलैंड को, तो रसिया कचर ना दे तो इसका समझौता हुआ। देख रहे हैं इसको, बाप रे बाप, ठीक ठाक भाई। देखिए भाई अमेरिका को कोई चुन्ना लगा के आ गया, बहुत बड़का राजनीतिक आदमी हुआ यहाँ पे। तो ये अपने देश के हैं, तुर्की में जीत गए हैं अभी। तो तुर्की ने फाइनली जब ये सब तुर्की से ये सैंक्शन हटा लिए गए, तुर्की ने कह दिया हाँ फिनलैंड भी आ जाए NATO में, और NATO में ससुरा फिनलैंड आ गया। और ये रसिया के लिए सबसे खराब बात है, क्योंकि फिनलैंड जो है वो NATO के यहाँ आने से रसिया का सबसे बड़ा लॉस होता है। तो ये कोला प्रायद्वीप पर, ये प्रायद्वीप का नाम है कोला प्रायद्वीप, प्रायद्वीप का नाम है कोला प्रायद्वीप। रसिया में यही एक ऐसा जगह है जो ठंड के दिन में, कोल्ड विंटर सीजन में जमता नहीं है। ज्योग्राफी में हम पढ़ा दिए हैं, यहाँ एक नॉर्वे की गर्म समुद्री जलधारा चलती है जिससे कि वहां का समुद्र बर्फ से जमता नहीं है। तो ठंड के दिन में रसिया का मात्र एक बंदरगाह है, मुरमुस्क बंदरगाह, जो इस कोला प्रायद्वीप पर है। यूपीएससी में भी क्वेश्चन पूछा था, मुरमुस्क बंदरगाह क्यों नहीं जमता है, तो नॉर्वे की गर्म जलधारा की वजह से। कोला बंदरगाह, कोला प्रायद्वीप पर मुरमुस्क बंदरगाह नहीं जमता है। अब जरा देखिए, अमेरिका यहां आके बैठ गया, यूक्रेन में उलझा दिया रसिया को, रसिया उलझ गए यूक्रेन में, अब यहां ले आके बैठ गया यहां पर। अब रसिया का सबसे जरूरी चीज है ये कोला प्रायद्वीप, क्योंकि इसी कोला प्रायद्वीप पे रसिया की नेवी का पूरी बड़ी सी फ्लीट है, यहां इसके पनडुब्बियों का गुप्त स्थान है रखने के लिए। अब ये कोला प्रायद्वीप के पास आके फिनलैंड के बहाने बैठ गया आपका NATO. NATO यहां तक आ गया है। रसिया के लिए इससे खराब दिन नहीं हो सकता है, क्योंकि जितनी परमाणु पनडुब्बियां हैं रसिया की वो इसी कोला प्रायद्वीप पर है। रसिया के जितने बड़े बड़े इंडस्ट्रीज हैं इसी कोला प्रायद्वीप पर है। रसिया के जितने परमाणु बम हैं वो कोला प्रायद्वीप पर है, मिसाइलें कोला प्रायद्वीप पर है, इंडस्ट्रियलाइजेशन, एयरफोर्स, ये सब का सब बहुत बड़ा एरिया कोला प्रायद्वीप पर है। तो सोचिए, रसिया ने तो बहुत बड़ा कीमत चुकाया। रसिया को लगा था कि हम ये यूक्रेन निपटाएंगे, यूक्रेन निपटैला के चक्कर में यूक्रेन तो हुआ नहीं कुछ, ससुरा उल्टे फिनलैंड हाथ से निकल गया और ये कोला प्रायद्वीप पे चला आया। यहाँ पे बहुत बुरा बात है ये इसके लिए, यहाँ पे रसिया के लिए। तो खैर अब ये विश्व नीति है। अब NATO यही नहीं रुका, NATO कहता है NATO को और बड़ा बनाया जाए, NATO प्लस। क्या बनाया जाए? NATO प्लस, मतलब NATO में और को जोड़ा जाए, NATO प्लस। NATO में पहले प्लस में कौन कौन शामिल है? पहले से इजराइल शामिल है, साउथ अफ्रीका, साउथ कोरिया शामिल है, जापान शामिल है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड शामिल है। यानी पहले से ही पाँच गो देश शामिल है। अब उसका कहना है NATO plus में भारत को भी शामिल किया जाए, भारत को भी शामिल किया जाए। अरे भैया, हमको शामिल नहीं होना है, एस जयशंकर साहब भी मना कर दिए, नहीं शामिल होना है। काहे? क्योंकि NATO के चौदह गो आर्टिकल में से पांचवा आर्टिकल कहता है कि अगर इन NATO के इकतीस देश में से, NATO के इकतीस देश में से किसी पे हमला होगा तो बाकी सब मारने चलेगा। अरे ससुरा तो नहीं, हम लोग को मार करना ही नहीं है। भाई इकतीसों हर साल कहीं ना कहीं मार कैले रहता है सर। कभी ईरान में उलझेगा, कभी सीरिया में उलझेगा, अफ़गानिस्तान में उलझेगा, और ससुरा हम अगर शामिल हो जाएँगे तो पता चला हम लोग भी चलते रहेंगे। चलो भैया कहाँ मार किए, उन सब के चक्कर में हम लोग की अपनी विदेश नीति जाएगी। तो हम लोग भैया पाकिस्तान से और चाइना से खुद निपट सकते हैं, हमें NATO plus की कोई जरूरत नहीं है। I hope आप NATO समझे होंगे। NATO जब यूपीएससी में लिखने के लिए आएगा तो आपको कंप्लीट लिखना पड़ेगा, NATO, SEATO, CENTO, NATO plus. अगर हम थोड़ा सा लिख के चले आएँगे NATO ये वो, तो फिर नंबर भी उसी हिसाब से देगा। देखिए यूपीएससी फ़र्स्ट बैच में एक्सेस एडमिशन की वजह से हम लोग को यूपीएससी फ़र्स्ट बैच में एडमिशन क्लोज करना पड़ा। यूपीएससी सेकेंड बैच को हम लोग लॉन्च कर दिए हैं। ये जुलाई के फ़र्स्ट वीक से यूपीएससी सेकेंड बैच स्टार्ट हो जाएगा। इंडिया के सबसे बेस्ट फैकल्टी के साथ ये सेकेंड बैच भी स्टार्ट किया जाएगा। बहुत सारे लड़कों लोग का क्वेरी होता था कि कौन कौन से टीचर देंगे। देखिए हिस्ट्री हमारे मणिकांत सर लेंगे, आप लोग को ए, मतलब परिचित के किसी किसी भी परिचय के मोहताज नहीं। इकोनॉमिक में बहुत सारे लड़कों का क्वेश्चन था कि इकोनॉमिक्स कौन लेंगे यहाँ पे। बाबू देखिए इंडिया के सबसे बेस्ट फैकल्टी देंगे हम लोग आप लोग को। यहाँ पर इकोनॉमी हमारे रामेश्वर सर लेंगे आपको, तो रामेश्वर सर इकोनॉमिक्स लेंगे। ज्योग्राफी सचिन अरोड़ा सर लेंगे आप लोग को, ज्योग्राफी बेहतरीन ढंग से। राजेश मिश्रा सर पॉलिटी का क्लास लेंगे यहाँ पर, तो राजेश मिश्रा सर से आप लोग को पॉलिटी का क्लास लेना है। एथिक्स का जहां तक क्लास रहेगा और जो फिलोसफी का चैप्टर रहेगा वो सब धर्मेंद्र सर क्लास लेंगे यहाँ पे। और Abhishek sir science and tech का क्लास लेंगे। धर्मेंद्र सर जो होंगे ये sociology, social justice, social issues के क्लास लेंगे। तो सेकेंड बैच जो है वो कंप्लीट इंडिया के सबसे बेस्ट फैकल्टी के साथ ही आप लोग के लिए आएगा। अब यही फैकल्टी के साथ अगर आप देखेंगे दिल्ली में तो दो लाख ढाई लाख फीस लगेगा, सेम फैकल्टी रहेंगे आप लोग के। हालांकि इनसे ही इंफीरियर, क्योंकि ये सबसे मोस्ट सीनियर टीचर हैं लोग आपको, तो इनसे जूनियर ही मिलेंगे और फीस भी ज्यादा होगा आपको। और इसके लिए बेहतरीन और भी जितने भी बेहतर सुविधा दिया जा सकता है वो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पे। मुखर्जी नगर और करोल बाग दोनों में ऑफलाइन सेंटर भी स्टार्ट हो रहा है, उसकी भी सूचना हम आपको दे देंगे। ऑनलाइन में क्या है बाबू, देखिए बहुत सारे लड़कों का कहना था कि सर थोड़ा सा फी वगैरह की, बहुत सारे लड़के लोग फी नहीं जुटा पाए थे उन लोग के लिए, तो ऐसे लड़कों लोग के लिए देखिए बाबू हम आप लोग को एक यहाँ देते हैं कि सात हजार रुपए में हम आपको सेकेंड बैच के लिए दे देते हैं, लेकिन ये लिमिटेड रहेगा, हमारे पास सीटें बहुत कम है।
लेकिन चूँकि कई लड़कों की समस्याएँ ऐसी आई थी, ऑफ़िस तक में आके बोलते थे तो हम ये 24 घंटे के लिए हम ये ऑफ़र आप लोग को दे देंगे सात हज़ार का। इसके बाद इसकी फ़ीस बढ़ जाएगी बाबू, क्योंकि प्रॉब्लम समझिए, बहुत सारी चीज़ें की सर्वर कॉस्टिंग बढ़ जाती है, गूगल अपने ओर से सर्वर की कॉस्ट बढ़ा देता है, तो हम लोग भी मजबूरी में कितना लेंगे लोग या बाबू, सात हज़ार में हम आप लोग को डेढ़ साल का यूपीएससी का कोर्स दे रहे हैं, इतना इससे महँगा टेस्ट सीरीज़ पहले दिया जाता था, अब तो सब लोग को फ़ीस घटाना पड़ रहा है, क्योंकि लड़के भी कह रहे हैं कि सर इंडिया के सबसे बेस्ट फैकल्टी के साथ सर जब सात हज़ार में दे रहे हैं तो आप लोग क्यों ज़्यादा ले रहे हैं। खैर आप लोग के लिए हमेशा जब भी ज़रूरत रहेगी हम आप लोग के लिए खड़े रहेंगे। लेकिन देखिए समस्या बाबू, 24 घंटा तक हम लोग शायद ही इस ऑफ़र को चला सके। रीजन क्या है कि मजबूरी में बहुत सारे लड़कों का पेमेंट फेलियर हो गया था, तो उनकी समस्याएँ थी जो जेन्युइन समस्या थी, तो हो सकता है हम लोग इसे 15 या 16 घंटे में ही बंद कर दे। तो जो जरूरतमंद बच्चे हैं आप लोग इसे ले लीजिए, जो बच्चे अफोर्ड कर सकते हैं बाबू वो छोड़िएगा, उनके लिए जो अफोर्ड नहीं कर सकते। और सेकेंड बैच इंडिया के सबसे बेस्ट फैकल्टी के साथ, और हम लोग इसको करोल बाग और मुखर्जी नगर में भी ऑफलाइन में बहुत जल्दी आप लोग को आएँगे, उसकी भी सूचना दे देंगे। I hope आपको सारा टॉपिक क्लियर हुआ होगा। और सेकंड बैच में बेहतरीन ढंग से पढ़ेंगे हम लोग, हिस्ट्री और इकोनॉमी से स्टार्ट करेंगे हम लोग। मणिकांत सर आपके हिस्ट्री से स्टार्ट कर देंगे और रामेश्वर सर हम लोग के इकोनॉमिक्स से स्टार्ट कर देंगे। फिर सचिन अरोड़ा सर है, राजेश मिश्रा सर है, धर्मेंद्र सर है, ये भी धर्मेंद्र सर, सचिन अभिषेक सर, जितने फैकल्टी है सारे लोग मिलकर आपको आपके मार्गदर्शन करेंगे। आगे ज़रूरत पड़ेगी तो फिर उसी हिसाब से मेंटरशिप वगैरह सारी सुविधाएँ दी जाएँगी। I hope आप समझे होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।